आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
इस ग्राफ में एक प्लॉट गिवन है variation of photoelectric current with respect to the collector plate potential, यानी कि जो photoelectric current जो प्रोड्यूस होता है वर्सेस collector प्लेट में जो लगाते हैं पोटेंशियल, उसका यहाँ पे वेरिएशन गिवन है। तो यहाँ पे क्या क्या यहाँ पे तीन अलग अलग फ्रीक्वेंसी लिया गया है, एक रेडिएशन का तीन अलग अलग फ्रीक्वेंसी लिया गया है और उसे प्लॉट किया गया है यहाँ पे कि करंट का वेरिएशन पोटेंशियल, अप्लाइड पोटेंशियल के रिस्पेक्ट में क्या क्या होगा। तो पहला क्वेश्चन हमें ये ग्राफ देख के पूछा जा रहा है कि कौन सा फिजिकल पैरामीटर को कांस्टेंट रखा जाता है इन तीनों कर्व के केस में, यानी कि इन तीनों को ड्रॉ कर रहे हैं तो, तो तीनों केस में क्या पैरामीटर है जो कि कांस्टेंट रखना पड़ेगा अगर हमें ऐसा कर्व चाहिए। और दूसरे केस में पूछ रहा है कि न्यू वन, न्यू टू और न्यू थ्री में से कौन सा सबसे ज़्यादा है, यानी कि nu one, nu two, nu three क्या है, फ्रीक्वेंसी ऑफ न्यू वन और फ्रीक्वेंसी न्यू टू है, फ्रीक्वेंसी न्यू थ्री है, तीनों अलग अलग केस में, तो तीनों में से कि-, किसकी फ्रीक्वेंसी सबसे ज़्यादा है। तो पहला केस में अगर हम निकालना चाहें पहला क्वेश्चन का क्या कांस्टेंट है यहाँ पे, तो देखते हैं क्या यहाँ पे तीनों अलग अलग पॉइंट से उठ के जा रहे हैं और एक सेम पॉइंट पे जाके मिल रहे हैं, यानी कि क्या हो रहा है, ये जनरली ये क्या होता है, ये हमारा सेचुरेशन करंट होता है, सेचुरेशन करंट। तो सेचुरेशन करंट में ये तो तीनों आके मिल रहे हैं, तो यानी कि तीनों का कॉमन सेचुरेशन करंट होगा। तो इससे क्या बोल सकते हैं हम कि तीनों का इंटेंसिटी सेम है, ऑल हैव सेम इंटेंसिटी। ये क्यों? क्योंकि इंटेंसिटी से क्या फर्क पड़ता है, इंटेंसिटी से फर्क पड़ता है करंट को। इंटेंसिटी का मतलब क्या होता है, energy crossing through unit area per second, ये होता है हमारा। अब इंटेंसिटी अगर हम बढ़ाएँगे तो एनर्जी जो आ रही है वो बढ़ जाएगी, एनर्जी बढ़ जाएगी, यानी कि अमाउंट ऑफ फोटॉन्स बढ़ जाएँगे, amount of photons, amount of photons बढ़ेंगे तो जितने अमाउंट ऑफ फोटॉन्स बढ़ेंगे उतने ज़्यादा इलेक्ट्रॉन्स रिलीज होंगे, ज़्यादा इलेक्ट्रॉन्स रिलीज होंगे तो करंट क्या है ऑटोमेटिकली बढ़ेगा। लेकिन इस केस में क्या है, तीनों केस में जाके एक सेचुरेशन पॉइंट पे आ रहे हैं, तो इसका मतलब क्या होगा, डेफिनेटली जो है हमारा इंटेंसिटी वो तीनों का सेम ही होगा, तभी जाकर सेचुरेशन करंट सेम पॉइंट पे आ रहा है, वरना किसी का यहाँ पे आता, किसी का नीचे आता, अलग अलग होता। तो क्या बोल सकते हैं हम, तीनों का सेम इंटेंसिटी है। तो क्या कांस्टेंट रखा गया है यहाँ पे, intensity has, intensity has been kept constant, constant. अब इसके बाद न्यू वन, न्यू टू या न्यू थ्री इनमें से कौन सा ग्रेटेस्ट है, हाईएस्ट इन तीनों में से कौन सा है। अब यहाँ फॉर्मूला अगर हम लिखें किसका, photoelectric इक्वेशन का, तो E into V naught is equal to H nu minus work function होता है। तो इस एक्सप्रेशन में जो है ये वाला वर्क फंक्शन, ये वाला, ये तो कांस्टेंट है ये तीनों केस में। क्यों? क्योंकि वर्क फंक्शन में, वर्क फंक्शन जो है वो मेटल की प्रॉपर्टी होती है। फर्क क्या कहाँ पे आएगा? इस पे, इस एक्सप्रेशन पे। एच भी कांस्टेंट है, प्लैंक्स कांस्टेंट, न्यू पे फर्क आएगा। तो अगर मान लिया न्यू हमारा, न्यू हमने कम दिया, न्यू कम दिया, तो ये जो क्वांटिटी है ये कम हो गई। और इसका वैल्यू क्या है, ई को अगर हम डिवाइड कर दें अगर बोथ साइड, तो वी नोट को हम यहाँ प्लॉट कर रहे हैं यहाँ पे। बेसिकली यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे क्या होता है, ये हमारा collector प्लेट पोटेंशियल होता है ये। इसे अप्लाई करते हैं हम इलेक्ट्रॉन्स का फ्लो को रोकने के लिए अप्लाई करते हैं हम। तो बेसिकली अब यहाँ पे क्या हो गया, इसे हम यहाँ पे प्लॉट कर रहे हैं कि इनिशियली जैसे यहाँ पे हुआ, यहाँ पे, यहाँ पे और यहाँ पे वी नोट का वैल्यू आएगा स्टॉपिंग पोटेंशियल। तो जैसे स्टॉपिंग पोटेंशियल को हम कम करते गए तो इलेक्ट्रॉन फ्लो होने लगे। जैसे यहाँ पे था, अगर मान लिया न्यू वन का है, तो यहाँ पे अगर स्टॉपिंग पोटेंशियल रखा हमने तो क्या हुआ, ये रोक दे रहा है सारे सारे इलेक्ट्रॉन्स को, वो एमिट हो रहे हैं लेकिन उनको वो स्टॉप कर दे रहा है, रोक दे रहा है। लेकिन जैसे ही हम बढ़ाते गए, मतलब स्टॉपिंग पोटेंशियल डिक्रीज करते गए, तो थोड़ा सा फ्लो होना शुरू हुआ, हुआ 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 और इंक्रीज होता गया। जैसे ही हम पॉजिटिव में आएगा आ गए, स्टॉपिंग पोटेंशियल को जैसे हमने पॉजिटिव में रखा तो और अट्रैक्ट करने लगा वो इलेक्ट्रॉन को और करंट को कहाँ तक ले गया, सेचुरेशन करंट तक ले गया, यानी कि मैक्सिमम करंट तक ले गया। तो यहाँ पे जिसका, जिस फोटोन की एनर्जी जितनी ज़्यादा होगी, kinetic energy of the electron भी उतनी ज़्यादा होगी, यानी कि ये वी नॉट। तो इस एक्सप्रेशन से भी हम बोल सकते हैं क्या कि न्यू जिसका जितना ज़्यादा होगा, ये वी नॉट उसका उतना ज़्यादा होगा स्टॉपिंग पोटेंशियल। तो यहाँ पे वी नॉट पुट करते हैं तो किसका सबसे ज़्यादा है वी नॉट, मैग्नीट्यूड की बात करें तो न्यू वन के केस में इसका अगर वी नॉट वन हुआ अगर, तो ये इन दोनों से ज़्यादा है मैग्नीट्यूड के केस में। तो हम क्या बोल सकते हैं, nu one frequency will require will require highest stopping potential potential.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।